Hello everyone and welcome back to Eynsomniacs Studios. मेरा नाम है जतिन और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं FL Studio में ये जो आप चीज़ देख सकते हो ये एग्जैक्टली क्या है, इसको क्या बोलते हैं। अगर आपने मेरी लास्ट वीडियो चेक नहीं करी है तो अभी जाके चेक करो वेव्स Vocal Rider की मास्टर क्लास, वहाँ पे इस चीज़ का यूज़ हुआ था एंड वहीं से ये टॉपिक आया था कि ये एग्जैक्टली है क्या। इसको बोलते हैं इवेंट्स। अब ये बेसिकली है क्या चीज़, तो जब भी आप FL Studio में automation को रिकॉर्ड करते हो या फिर आप बोल सकते हो आप अपने मिडी कीबोर्ड पे, मिडी कंट्रोलर पे कुछ नॉब्स हैं, फेडर्स हैं, स्लाइडर्स हैं, उसकी मदद से कुछ रिकॉर्ड करना चाह रहे हो, देन वो automation की फॉर्म में रिकॉर्ड नहीं होता है, वो इवेंट्स की फॉर्म में रिकॉर्ड होता है FL Studio में। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो, लास्ट टाइम भी हमने automation को रिकॉर्ड किया था प्लगइन की मदद से, तो यहाँ पे हमें ये चीज़ मिली थी, आप देख सकते हो। इसको बोलते हैं इवेंट्स। मैं इसको automation बोल रहा था, बोलने का तरीका वही था। इसको भी, ये जो चीज़ है इवेंट्स है, इसको भी आप चेंज कर सकते हो, आप इसको एडिट कर सकते हो in the form of automation, या फिर मैं बोलूँ तो आप ये जो इवेंट्स है इसको कन्वर्ट कर सकते हो automation पे। बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, आप देख सकते हो ये है यहाँ पे इवेंट्स, इस पे करेंगे डबल क्लिक एंड आप देख सकते हो यहाँ पे एक विंडो ओपन हो जाएगी। अब हमें क्या करना है, आप देख सकते हो ये पूरा इवेंट्स है, ये रिकॉर्ड हुआ है automation काइंड ऑफ, बट हमें एग्जैक्टली automation चाहिए। तो यहाँ से हम जाएंगे इस एरो पे क्लिक करेंगे, देन उसके बाद एडिट एंड लास्ट में आप देख सकते हो टर्न इनटू automation क्लिप, इस पे कर देंगे क्लिक एंड यहाँ पे आपसे पूछेगा कन्वर्ट टू automation एंड आपको यहाँ पे एक प्रीव्यू भी दिखाएगा automation का। यहाँ पे आपको करना है एक्सेप्ट, आप सेंसिटिविटी इसकी चूज कर सकते हो, यहाँ पे अभी फुल है सो आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का प्रीव्यू है। लेकिन अगर मैं सेंसिटिविटी को कम करता हूँ सो आप यहाँ पे देख सकते हो जो हमारे पॉइंट्स हैं, जो यहाँ पे डॉट्स हैं, वो काफ़ी कम हो चुके हैं। तो यहाँ पे मैं सेंसिटिविटी को रखूँगा ऑल द वे अप, जिस पे हमें ज़्यादा कंट्रोल मिले, जैसा कि आप देख सकते हो। एंड अब यहाँ पे कर देंगे एक्सेप्ट पे क्लिक। तो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे जो हमारी इवेंट्स की क्लिप थी वो अब कन्वर्ट हो चुकी है automation में। यहाँ पे मैं चैनल रैक को क्लोज करता हूँ एंड आप यहाँ से इसको चेंज भी कर सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी सारे पॉइंट्स हैं, ये जो डॉट्स हैं यहाँ पे, यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही पॉइंट्स हैं, तो डिपेंड करता है किस टाइप का आपको यहाँ पे अपना automation क्लिप चाहिए। अगर मैं मेन बात करूँ इस सेक्शन पे तो आप देख सकते हो यहाँ पे कितने ज़्यादा पॉइंट्स आपके पास हैं। आपको अगर इससे कंफ्यूजन हो रहा है सो आप सेंसिटिविटी को थोड़ा सा कम रख सकते हो। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा है सो वीडियो कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। अगर आपके मन में और भी कोई डाउट्स हैं या फिर क्वेरीज हैं, कमेंट सेक्शन खुला है, आप मेरे से पूछ सकते हो। फिलहाल आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।